श्री गनेशाय नमहा ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चढआव आते है वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज के जिवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं दोस्दो इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में 11 भाव में है जी हाँ 11 भाव यानि लाबस्तान लाबस्तान में चंद्रमा के होने से आपके लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब जरू दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा हर मनो कामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे पेंडिंग कामों को इस वक्त आप पूरा कर सकते है इस दिन आपका मन प्रसंद रहेगा टेंशन फ्री रहोगे पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुबात करोगे इस दिन आपको कोई ऐस खुशी भी प्राप्त हो सकती है जिसके बारे में आपने सोचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सुक मिलेगा परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए कापी उत्तम है इस समय में निवेश करने से आपको चार गुना तक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी इंकम में बड़ोत्री हो सकती है आपको इस समय में धनला भी हो सकता है अगर आप बिजनेस करते है और वो अगर पार्टनर्शिप में है तो बिजनेस पार्टनर्शिप में आपको अच्छा लाप इस समय में मिल सकता है इस समय में आप को पूरा सहयोग मिलेगा यह समय यात्राय करने के लिए भी बेहतरीन रहेगा यात्राओं से आपको लाब हो सकता है बिजनेस के लिए अगर आप यात्रा करते है या फिर आपके प्रोफिशन के लिए यात्रा करते है तो उसमें भी आपको लाब मिलेगा इस समय में आपकी ल लगबग सारी इच्छाय पूरे होने के संकेत मिल रहे हैं, खरीददारी करने के लिए समय अनुकोल रहेगा, ये समय स्टूडन्स के लिए भी काफी शूप साबित होगा, पढ़ाई में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे, इस समय में चंद्रमा की कृपा आपको मिल रही है, उक्री के क्षेत्र में भी आपको प्रशंसा मिलेगी, आपका किया गया काम लोगों को दिखाई देगा, इस समय में आपका मित्रों के बीज उठना बैटना होगा, इस वक्त आप अपनी परसनलिटी पर ज्यादा ध्यान दोगे, इस समय में आप शोव की नजर आओगे, आ पड़े काम इस दिन पूरे कर ले, और इस दिन को पूरी तरे से एंज्जॉय करने की कोशिश जरूर करे, इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा, आप एनरजिटिक रहोगे, स्वास्त और मस्त रहोगे, उत्साह और जोस से भरपूर रहोगे, इस दिन का पूरा आप जरूर उठाए इस दिन आपके लिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और आठ अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोज नाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा नमस्कार दोस्तों व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अ यही ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़े नजर नहीं आती वह चीज़े हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीज़ों से हमारे घ पर रखे और उनको अतर पर रहे उसके है। आप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी। साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीज़े हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीज़े तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीज़े बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखे clean रखे साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अ से टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला, इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आ इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में ट्रिडशेडा हट होती है, और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं, उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक और खास बात है, हमारे घर में मक दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोटे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं, तरक्कि ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्षमी जी का प्रभेश अमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद